नमस्कार विद्यार्थी मीत्रों आचे आपने धोर्ण बार विशै संस्कृत पाठ सोल पुतली का परिक्षानों बीचो भाग जोईसु तो आपने पाठनी सरुवाद करिये मंत्री ताह ते पुतली काह पुतलियों ने श्व कृत्य लैने ग्रुहमा गच्छती पोताना घरे आवे छे मंत्री ते पुतलियों लैने घरे आवे छे ग्रुहमा ग्रत्य परिस्रान्ता घरे आविने थाकेलो अपी होवा छता पन परिस्रा बुभुक्षा चो उपेक्ष्य भुग अने थाक तरब त्यान न आपीने सर्वानी बद्धाज देन दिनाननी रोजबरोजना कार्यानी कार्योंने परित्य ज्य त्य जीने ताह ते पुतली का पुतलियोंनी शुक्षमे शीकया जिन्वट भरी परिक्षते तपास करे छे ततह शह पुतली का करने सु पछी ते पुतलियोंना कानमा छिद्र एकम पस्यती एक छिद्र जुवे छे मंतरी ते पुतलियों लईने घरे आवे छे गेर आवीने थाकेल होवा चता पन भूख्यो होवा चता पन भूख औने थाक तरप ध्यान न आपी ने रोज बरोजना सर्वा कारियोंने त्या जीने ते पुतड़ियोंनी जुन्वाट भरी ता पास करे छे पची ते पुतड़ियोंना कानोमा एक छिद्र जुवे छे किम अर्थ मिदम छिद्र मिती आ छिद्र एटले के कानो सा माटे छे चिन्त यत हो एम विचारता तस्य तेना मनसी मनमा अस्माकम एक विचार समु उत्पन हो तेना मनमा एका एक एक विचार उत्पन थयो तम अनुसार असो तेने अनुसरता एने पुतली का नाम करने एका पुतड़ियोंना कानमा एक शलाका एक सडी प्राक्षी पत नाखी आ छिद्र एलेकानु सामाटे छे एम विचारता तेना मनमा एका एक एक विचार उत्पन थयो तेने अनुसरता एने पुतड़ियोंना कानमा एक सडी नाखी सर्वाशू बद्धी पुतली काशू पुतड़ियोंना प्रक्षी तायाम नाखेली शलाकायाह पुतड़ियोंना परिनाम त्रयम त्रण परिनाम प्राप्तम प्राप्त थया बदी पुतड़ियोंना नाखेली सडीयोंना त्रण परिनाम प्राप्त थया एक अस्या एक पुद्ली काया हां एक पुद्ली ना करने कानमा प्रक्षिप्ता ना खेली शलाका सडी अपरस्मात बीजा करनात कानमा थी बरही निर्गत्या बहार निकडी एक पुद्ली ना कानमा ना खेली सडी बीजा कानमा थी बहार निकडी द्रितिया पुद्ली काया हां बीजी पुद्ली ना करने कानमा प्रक्षिप्ता ना खेली शलाकाया सडी मुखात मुखमाती बरही निर्गत्या निर्गता बहार निकडी जारे बीजी पुद्ली ना कानमा ना खेली सडी मुखमाती बहार निकडी त्रितिया हा पुद्ली काया त्रिजे पुद्ली ना करने कानमा प्रक्षिप्ता नाखेली सलाका सडी उदरम गता पेटमा गई नपुनह बही समा गता फरी बहार आवी नहीं ज्यारे त्रीजी पुत्रीना कानमा नाखेली सडी पेटमा गई फरी बहारावी नहीं त्यार बादागर जुए अनेन प्रसन आनाथी प्रसन थैला मंत्री निस्चितो भुत्वा मंत्री निस्चित बनीने दीवसम दीवसने या पयती वितावे छ आनाथी प्रसन थैलो मंत्री निस्चित बनीने दीवस वितावे छे वारा फर्थी मुल्यम विग्नापयती मुल्य जणावे छे एक पची एक पुतोडियोनू मुल्य जणावे छे तम मुल्य वणी कह ते मुल्य नू वणी के सर्वथा सर्वरी ते अन्वो मोदयती समर्थान करियो आनाथी प्रसन थैला मन्तिर निस्चित बनीने दीवस वितावे छे 32 से ते राज दर्वार मा उपस्थित थैने पुतोडियो बतावी ने एक पची एक पुतोडियोनू मुल्य जणावे छे ते मुल्यनू वणी केटके व्यपारी ए सर्वरिते समर्थान करियो ततह पची आस्चरिय चकीत आस्चरिय पामेला रूप राचाई मुल्य भेदस्य कारणम पुछती पुतोडियोना मुल्यना रहस्यनू अत्वके भेदनू कारण पुछे छे कारणम विग्ना पयन कारण दर्शावता थो कारण जणावता वणीक कथियोती वे पारिये कहे छेके हे रूप हे राजन मया मे प्रथमाय हा पुतली का यहा मे प्रथम पुतलीनू मुल्यम मुल्य रूप को रूप्य को मात्रम कथी इतम मात्र एकज रूप्य कहियो यतोही केमके एतस्या आना करणे कानमा प्रक्षिप्ता नाखेली सा ते शलाकाया सडी द्रितिया करणात बीचाकानमा थी बरही निर्गच्चती बहार निकडे छे यह जनह जे मनुस्य हीत करम हीत कारक वचन वचन एक करनेन एक कान थी स्रूनों ती सांबडे छे अपरस्मात अन्ये बीचा कानमा थी बरहीन निसकाय ती बहार काडी नाखे छे तस्य मुल्य अपी तेती तेनु मुल्य पन रूप्यक माद्रम भवती माद्र एक रूप्योज थाई छे पछी जुए पछी आसरिय पामेला राजा पुत्ड़ियों ना मुल्य ना रहस्यनू कारण पुछेची कारण दर्शाब्ता वणी के कही छे के हे राजन में प्रथम पुत्ड़िनू मुल्य फक्त एक जुरूप्य कहीँ केम के आना कानमा नाखेली ते सडी बिजाकान माती बहार निकडे छे जे मनुस्य हीत कारक वचन एक कान्थी साब्डे छे अने बिजाकान माती बहार काडे छे तेनू मुल्य पन मात्र एक रूपिया जेटलूज थाई छे आगर जुए द्रितिया पुतली काया बिजी पुतली नू मुल्य कीमत अत्वा के मुल्य सहस्त्र रूपिय का मात्रम कथीतम फक्त एक हज्या रूपिया कहिव हतु यतो ही केमके एतस्या करने आनाकानमा प्रक्षिप्ता नाखेली सडी शलाकाया सडी मुखा निर्गचनती मुख माती निकडे छे एक हजनह एक मनुष्य हीतकरक वचनम हीतकार हीतकारी वचनने करना भ्यम बेकानोती साम्बळे छे स्रूनोती साम्बळे छे तद अंतरम असो ततह त्यारबाद ते हीतकरम हीतकारक वचनम वचन परे भ्यह अन्योने माटे उपदीसती उपदेस करे छे परम स्वयम तत्र न प्रवर्थते परंतु पते तेमा प्रवुद थतो न थी एता द्रुषश्य जनश्य आ प्रकारना मानसोनु मुल्यम मुल्य सहस्त्र रूप्य को मात्रम भवती फक्त एक हज्या रूप्या होई छे बिजी पूतली नी किमत फक्त एक हज्या रूप्या कही हती केम के आना कानमा नाखेली सडी मुख माती निकडे छे एक मनुस्य हीतकारी वचनने बेकान्थी साम्डे छे त्यार पची ते हीतकाराक वचन अन्योने माटे एटलो के बीचाओने माटे उपदेस करे छे बीचाओने उपदेस आपे छे परन्तु पोते तेमा प्रवुत थतो नथी परन्तु पोते तेमा तेनो अमल करतो नथी आ प्रकारना मानसनु मुल्य फक्त 1000 रुप्या होई छे। त्यार बादा गड़ जुए त्रुतिया पुतली काया हो। त्रीजी पुतलीनु मुल्यम मुल्य लक्षय रुप्यकम कथियती एक लाक रुप्या कहेल। यतोही एतस्या कारण के आना करने कानमा प्रक्षिप्ता नाखेली। सलाकाय हां सडी। उदरम गता पेटमा जाय चे न प्रत्या वर्तते। अने पाची बहरा आवती नती। त्रीजी पुत्रीनु मुल्य एक लाक रुप्या कहेल। कारण के आ पुत्रीना कानमा नाखेली सडी। पेटमा जाय चे अने ते पची पाची बहरा आवती नती। यह जनह आ मनुश्य हीतकरम वचनम कल्यानकारी वचन। करणा भ्यम बेकान वडे। सुरूनोती सांपडे चे। तद अंतराम असो त्यार बाद ते। तत हीतकरम वचन। ते हीतकारी वचनने। स्वय मसी पोताना मसी ले मनमा स्थाप यत्वा उतारी ने स्वजीवने पोताना जीवनमा। यथा प्रसंग जेते प्रसंगे तत ही तेनु परी पालियती तेनु पालन करे छे। एता द्रुशश्य आवा जनश्य मानसनु मुल्य अधिकम, मुल्य वदु होव। स्यादिती होव जोये। विचारिय अस्य एम विचारी ने। अस्य मुल्यम आनु मुल्य लक्ष रूप का अत्मकम निर्थारितम अस्ति। आनु मुल्य एक लाक रूप्या जेटलू निस्चित करियू छे। त्रिजी पुदलनु मुल्य एक लाक रूप्या कहेलू कारण के आना कानमा नाखेली। पेटमा गयली सडी पाची बहरावती नथी। आ मनुष्य कल्यानकारी वचन बेकान वडे सांबडेचे त्यार बादिते हीतकारी वचनने पोताना मनमा उतारीने पोताना जीवनमा जेते प्रशंगे तेनु पालन करेचे आवा मानसनु मुल्य वदु हौँ जो ये एम विचारीने आनु मुल्य एक लाक रूप्या जेटलू निस्चित करियू हतु। समानाम पुतली का नाम एक समान पुतलियोना असामाने असामान मुल्य मुल्यमा इदम आ तात्वीकम चिंतनम निर्हीतम अस्ति रहेलू छे। एक समान पुतलियोना असामान मुल्यमा आ तात्वीकम चिंतन रहेलू छे। विध्यार्थी मित्रों अहें आपनों सोड मोपाट। पून अथाई छे। अस्तु। झाल